श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। तो कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास और विशेष होने वाला है। हम सभी जानते हैं कि अभी मार्गशीर्ष मास का बहुत ही पावन और पवित्र महीना चल रहा है और आज है मार्गशीर्ष मास का शुक्रवार। देखिए, शुक्रवार का जो दिन होता है विशेष रूप से शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होता है। और देखिए, यदि हमारे जीवन में हमारा शुक्र ग्रह मजबूत होता है तो हमारे जीवन में धन, संपदा, वैभव या हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी नहीं होती। तो इसीलिए आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास और विशेष होने वाला है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बहुत ही सुंदर सा उपाय बताएंगे। इस उपाय को करने से आपके जीवन की समस्त धन से जुड़ी हुई जो भी परेशानियां होंगी ना, वो निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी। ये उपाय हमने पूज्य गुरुदेव की ही कथाओं को सुन करके, समझ करके आप सभी को भी मैं समझाने का पूरा प्रयास करूंगी। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप सब ज़रूर लाइक कीजिएगा और यदि भगवान शिव के सच्चे भक्त हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो देखिए, अब हम जान लेते हैं उपाय के बारे में कि हमें उपाय किस प्रकार से करना है और किन लोगों को करना है।
तो देखिए, ये उपाय विशेष रूप से आपके घर की सुख समृद्धि के लिए है। यानी अगर आपके घर में बिल्कुल भी शांति का माहौल नहीं है, सदस्यों के बीच में आपस में बनती नहीं है, आपस में एक दूसरे से बात करना भी पसंद नहीं करते, यानी घर में एक तरीके से ऐसा माहौल बना हुआ है कि प्रेम का वातावरण तो समाप्त ही हो गया है, तो अपने जीवन में सुख समृद्धि के लिए, अपने घर परिवार में सुख समृद्धि के लिए आपको करना है ये सुंदर सा उपाय। तो देखिए, इस उपाय के लिए आपको मात्र 7 लोटे जल लेना है, यानी ये 7 लोटे जल वाला उपाय है। अब देखिए, कई लोगों का ये सवाल आ रहा होगा कि हम एक लोटा जल ले जाते हैं, यानी हम तांबे के पात्र में एक लोटे में जल भर लेते हैं, अब हम उसे 7 बार में भगवान शिव के शिवलिंग पर समर्पित कर देंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना इस उपाय में ना। 7 लोटे जल मतलब 7 लोटे जल से ही हमें ये उपाय करना है। तो देखिए, इस उपाय के लिए या तो आप किसी बाल्टी के अंदर जल लेके जाएं घर से ही, या किसी डोलची में ले जाएं, यानी किसी भी पात्र में आपको अलग से जल लेके जाना है और साथ में आपको एक लोटा ले जाना है खाली, ठीक है ना। और 7 लोटे जल के लिए आपको अलग से कोई पात्र ले लेना है और उसमें आपको जल भर के ले जाना है, ठीक है ना। अब देखिए कई लोगों के अंदर ये प्रश्न भी आएगा कि हम 7 लोटे जल क्यों लेके जाएं, हम मंदिर से भी तो जल ले सकते हैं ना। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना। ये जल आपके खुद के घर का होना चाहिए, आपके रसोई घर का होना चाहिए। तो आपको घर से ही जल ले जाना है, ठीक है ना। इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, ठीक है ना।
तो देखिए इस उपाय के लिए आपने 7 लोटे जल ले लिया, ठीक है ना, यानी किसी बाल्टी में आपने जल ले लिया, अलग से आपने तांबे का पात्र ले लिया। अब इसी के साथ आपको लेना है एक बेलपत्र। बेलपत्र आपको ऐसा लेना है वो कटा फटा या खंडित ना हो, साफ सुथरा सा आपको एक सुंदर सी बेलपत्र की पत्ती ले लेनी है, ठीक है ना। और फिर ये दोनों सामग्री को लेकर के, यानी कि आपको जल को लेकर के और बेलपत्र को लेकर के आपको चले जाना है भगवान शिव के मंदिर। अब ये उपाय आप सुबह से लेकर रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप इस उपाय को कर लें, ठीक है ना। तो देखिए आप आ गए मंदिर। अब आपको क्या करना है, तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आप एक बेलपत्र लेके आए हैं ना, वो बेलपत्र को आपको लेना है और सबसे पहले आपको ये बेलपत्र को, यानी चिकना वाला जो भाग है ना, उस साइड से आपको स्पर्श कराना है। ये आपको माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर केवल टच कराना है, यानी स्पर्श कराना है। तो जो चिकना वाला भाग होगा ना, वो स्पर्श कराना है, ठीक है ना। और डंडी का हिस्सा जलाधारी की ओर होना चाहिए। इस प्रकार से आपको यहाँ पे टच कराना है। तो आपने माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर करा दिया और अपनी मनोकामना को बोल देना है। फिर इसके बाद आपको यही पत्ता उठाना है बेलपत्र का और आपको भगवान शिव के शिवलिंग पे समर्पित कर देना है अपनी विशेष मनोकामना को बोल करके। जिस भी मनोकामना को लेकर के आप ये उपाय कर रहे हैं उसे आपको बोल देना है और आपको ये भगवान शिव के शिवलिंग पे समर्पित कर देना है बेलपत्र। देखिए जो बेलपत्र का चिकना वाला भाग है ना, वो भगवान शिव के शिवलिंग पे स्पर्श होना चाहिए, ठीक है ना। इस प्रकार से आपको इसे अर्पित करना है। और देखिए जब आप अर्पित करेंगे ना, तो जो पत्ती का हिस्सा है ना, वो आपकी ओर होना चाहिए। और आपको किधर खड़े होना है, आपको खड़े होना है उत्तर दिशा की ओर, अपना मुख करके आपको खड़े होना है और जो पत्ती का भाग होगा वो आपकी ओर होना चाहिए। इस प्रकार से आपको इस बेलपत्र को भगवान शिव के शिवलिंग पर समर्पित कर देना है, यानी अर्पित कर देना है। इसके बाद देखिए आप जो 7 लोटे जल लेके आए ना, वो आपको एक एक लोटा जल भगवान शिव के शिवलिंग पे, जहां पर आपने बेलपत्र अर्पित किया ना, तो बेलपत्र के ऊपर ही आपको ये 7 लोटे जल यानी एक एक करके आपको समर्पित करने हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए सातों लोटे जल आपको समर्पित कर देने हैं। और इस प्रकार से आपको ये सुंदर सा उपाय करना है। आपको अपनी जो भी विशेष मनोकामना है उस मनोकामना को आपको बोल देना है। जिस भी मनोकामना को लेकर के आपने उपाय किया है, आपके घर की सुख समृद्धि, आपके घर की सारी परेशानियां मात्र इस सुंदर से उपाय को करने से आपके जीवन से जल्द ही दूर होने लग जाएंगी। बहुत ही ज़्यादा विशेष और ख़ास ये उपाय है जो आपके जीवन की समस्त समस्याओं को दूर करेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। श्री शिवाय नमस्तुभ्याम। हर हर महादेव।